Hello my dear friend, good morning, good afternoon, good evening, irrespective of which time you are watching it. वैसे 3 AM वाला टाइम थोड़ा सा अजीब सा होता है, समझ में नहीं आता है कि रात बोले या दिन। ध्यान से देखेंगे हम लोग स्पेशल सब्स्टिट्यूशन से अब कुछ प्रकार के सवालों पर आ गए। जैसे हमारा सवाल कहता है मेंटल एबिलिटी का सवाल होता है, ये इन जनरल आपको एनटीएसई में बहुतायत में मिलेंगे ये क्वेश्चन, ठीक है। So between 3 and 4 o'clock, both hour hands and minute hand will coincide. Coincide means angle उनके बीच में 0 या 2 पाई, जैसा भी आप लिखना चाहें लिखें। क्लियर? पास 3 o'clock। तो अगर मैं अपने दिमाग में सोचूं, ठीक है, वैसे तो अब सोचने की जरूरत नहीं है और आप इस चीज को डिटेल में हमारे मेंटल एबिलिटी के वीडियोस के थ्रू पढ़ेंगे सून, ठीक है। तो अगर यहाँ पर 3 लिखा हुआ है और यहाँ पर 12 लिखा हुआ है तो 3 बजे की स्थिति कुछ ऐसी होती है, हाँ है ना, राइट। अब coincide past 3 o'clock, sure fine, तो 3 बजे के बाद कितनी देर में ये कोइंसाइड होते हैं? तो मैं बोलता हूं कि मान लो यार तीन बजकर एक्स मिनट पर ये कोइंसाइड होते हैं, और अगर ऐसा है तो आर हैंड की पोजीशन क्या होगी? तो हमें पता है प्रति घंटा आर मिनट 30 डिग्री बनाता है, यानी कि 90 प्लस प्रति minute are minute half degree बनाता है, यानी x by two. Whereas minute hand की अगर हम बात करें तो वो एक घंटे में तो पूरा 180, बोल रहा हूं 360 घूम जाता है, राइट और नॉट। लेकिन एक्स मिनट में यानी प्रति मिनट वो 6 डिग्री शिफ्ट करता है, तो इसको हमने लिख लिया 6x। और अगर वो कोइंसाइड कर रहे हैं तो वो बराबर होने चाहिए। अब ये मैंने 6x और हाफ एक्स कैसे लिखा, ये आपको यूनिटरी मेथड से समझने को बहुत आसानी से मिल जाएगा। समझिए और मजा कीजिए। ये भ्राताश्री यहाँ आए और ये बन गए छः minus one by two is eleven by two x, और यहाँ लिखा हुआ है 90। So x is equals to one eighty by eleven, fifteen minute के बाद, 16 मिनट के बाद, 17 मिनट के बाद या 18 मिनट के बाद। तो इलेवन वन जार इलेवन, सेवन बच गया, इलेवन सिक्स की जगह सेवन जार सेवेंटी सेवन, राइट, सेवन बचा था ना, सेवेंटी, सो सिक्स जार सिक्सटी सिक्स प्लस फोर, तो 16 मिनट के बियॉन्ड, यानी ये ज़्यादा सही आंसर होगा। बिल्कुल अगर आप एब्सोल्युटली निकालना चाहें तो मिक्स फ्रैक्शन में मिल सकता है आपको, राइट और नॉट। 11 यहाँ पे लिखा हुआ है 16 और यहाँ पे लिखा हुआ है 4, क्लियर। इलेवन सिक्स ज़ा सिक्सटी सिक्स, इलेवन वन ज़ा इलेवन एंड सिक्स सेवनटीन प्लस फोर बाई इलेवन। समझ गए होंगे आप। Sure, thank you very much for your time, धन्यवाद।